ये तो कुदारन में दे रहा हूँ तो ऐसे बहुत से जो विशे हैं सुन करके और उसमें विशे आए हैं हैरानी की बात है पिछले सब्ता एक नौजवान मुझे कहते हैं कि मेरी सरकारी नोकरी और वो नहीं लगी है मेरी सरकारी नोकरी ने लगी तो मैं HKRN में काम कर रहा हूँ तो किस दिके से मेरी सरकारी नोकरी लग जाए संयोग से वो गाउं मेरा देखावा गाउं मैंने जो पूछा कि आप कौन से परिवार से हैं तो हैरानी की बात ये है कि वो एशे सेक्ष का बतीजा कि जिस सेक्ष के जिम्में हरिणाप प्रदेश के नोजवानों को नौकरी देने का काम है ये ठीक है वो अपनी मर्जी से नौकरी नहीं दे सकते और वो कौन है स्टाफ सेलेक्शन कमिशन के चेर्में श्री भपाल संग जी ये जो स्टाफ सेलेक्शन कमिशन का चेर्में भपाल संग उसका बतीजा भी वो नौकरी नहीं दे सकते तो इसमें से आपको यह श्वास होगा कि नौकरी यहाँ परची और खर्ची से नहीं मिलती है अब नौकरी हमारे किसी के सबारिश करने से कहने से नहीं मिलती है नौकरी मिलेगी युग गता से तो युग गता का अधार पर नौकरी मिलेगी तो खदरी शुभास अपने भपाल संग जी को जो बतीजे हैं उनको हरपाल संग को यह अच्छा लगा कि हाँ मैं अपनी युगता के अधर पर ही आगे नोकरी लगूँ ये उनकी इच्छा बनी है तो इस परकार बहुत से जिकायत है